बतन पे मरने वालों का यही वाकी दिशा होगा बतन की आप रू का पास देखने कौन रखता है सुना है आज मक्तब में हमारा इस्तिहा होगा सुना है आज मक्तब में हमारा इस्तिहा होगा पास देखने की जिस खुली हवा में आज हम सांस ले रहे हैं उसके बारे में हम और हमाई नए पीडिये भूल गई है कि वो आजादी हमें कैसे मिली हम ये भी भूल गए कि आजादी के दोरान जिन लोगों ने काड़ा संगज किया वो कहा है और किस हालात में है अपना देश 15 अगस्त सन 1947 को आजाद हुआ और इस आजादी के लिए जो आंदूलन चला कुछ तो ऐसे शहीद थे जिनके नाम हर जबान पर आज हैं लेकिन कुछ ऐसे शहीद हैं अब भी जिनोंने योगदान दिया जिनका नाम नहीं है उनमें से कुछ हाज हमारे पास भी हैं हमारे साथ मजरग हैं श्री पीएन तेलंग साहब जिनोंने इस आंदूलन मैं शुरू मैं जबके शिक-शिक थे और बाद मैं बच्चों मैं छोटों छोटे बच्चों मैं ये फूक दिया, ये संदेश फूक दिया कि देश को आपने आजाद करवाना है और देश आपकी सहयोग के लिए परतिक्षा में है तरन साथ ये जो आजादी का जो अभिहान था ये संगराम था ये इसका थोड़ा सा विवरन देंगे जो आपके समय का है और आपका स्मय का कितना उसमें योगदान था महात्मा गांधी ने अपना सत्यागरह संग्राम का बिगुल बजा करके देश में एक आजाली की लहर फेला दी थी वो आफरिका से सत्य और अहिंसा के अधार पर सत्यागरह संग्राम का बिगुल फूट करके और उसमें सफ़र हो करके देश को लोटे थे उन्होंने देशवासियों से कहा कि देखो हिंसा से हिंसा नहीं दबाई जा सकती है हिंसा का प्रतिकार हिंसा ही होगा और विदेशी शाषन है वो इसको बुरी तरह से कुचल देगा इसलिए हमें इस समय पर देश में सत्यड़ एःशा की मार्क की द्वारा अपना सत्यागर संगराम छेलने उन्हों उले बार-बार सत्यागर संगराम छेलने का जो मौका था वो अपने हाप में लिया में उन जनों में शिक्षक हो गया था और शिक्षक के रूप में जब 1922 में 9 अगस्त को महात्मा गांधी और उनके जितनी देश के नेता थे सब ग्रफदार कर लिए गए तो उस समय पर महात्मा गांधी ने देश के लिए एक नारा दिया करो या मरो अभी या फिर कभी नहीं उस नारे को सुन करके देश की तरनाई में छोटे छोटे बच्चों में देश की जंता में बच्चे, बूरे, जबान, इस्त्रियां ये सब आजादी के जंग में कून पड़े और आजादी के जंग में कून करके देश में जहाँ जहाँ जो था वो उस आख को और ही अधिक तीवर्टा के साथ सुल्गाने में लग गया मैंने भी कहा नौकरी छोड़ दी थी गांधीजी के आववान के विपर स्कूल्ज की कुछ सी स्तीफा दे दिया उस समय पर मेरे भी छोटे-छोटे बच्चे थे पत्नी थी, कोई साधन नहीं था परंत देश में जो स्वाधिंता की आग चिनगारी जो तेजी के साथ फूट निकली थी उस आग ने तुमारे कुटम्र का क्या होगा बच्चों का क्या होगा पत्नी का क्या होगा इसकी कोई परवाय नहीं की और हम भी सत्यागर संग्राम में कून करके यहाँ वहाँ परची बाटने लगे लोगों को अपने परवस्यों को दूसरे लोगों को इस आजादी की जंग में कूने के लिए प्रुसांग जैने लगे उस समय पर कुछ महिलाएं हाथ में चूड़ियां ले करके और घर घर फिर रही थी उनको बत्लब यह गया और लोगों से कह रहे थी कि यदि तुम और अज़ बनना है तो यह चूड़ियां पहन लो वरना मर्दों की तरह इस आजादी की जंग में कून पर उसका परणाम यह अच्छा है उदा कि लोग बिना कोई सोचे समझे इस आजादी की जंग में कून परी जेल भर नहीं गई जहां से वहां तक हमारे सागरे जेल में सागर में था उस समझे पर जेलों में रहने को जगह तक नहीं थी और उस समझे पर हम लोग कि जना कितने लोग मैं 1947 1921 की 12 अगस्त को जेल खाने में भेदिया गया था उस समझे पर जेल खाने में हम लोग ने देखा कि सत्यागर संग्राम में ये देश में आजादी की जो आग थी वह के बाद शेहरों तक सीमित नहीं थी दिहातों में पूली तरा से फैल गई थी और छोटे-छोटे लड़के जंगल सत्यागर करके छोटे-खुल्षारिया ले करके जंगल काट करके वहाँ पर जेल की यात्रा कर रही थे तो हम लोग जब आपस में बात्यां कर रही थे इतने में एक लड़का आया छोटा नौदर साल की उमस होगी उसकी अपना बगल में बस्ता दवा हुए था गामा की पुस्ता के लिए था वो आया हम लोग उने कुछ उसकी अवस्था देख करके पूछा क्यों बेटा तुम अपने माबाद को छोड़ाए हो छोटे होगी तुम माफी मांग करते नहीं चले आओ दे अजी वो कहते का कहा रहा है ददा हमारी बग ने कहदा ही है कि बेटा जेल में मर जाई हो पर कभी माफी मांग के मत आना और उसने किस तरह से अपने बच्चों में ट्रेनिंग दी है तो जब हम लोग जेल से आए तो यही बच्चों में भावनान हमने भर दी थी वो भावनान भर करके हम लोगों ने वहीं पर फिर प्रचार करना और उसी को पढ़ना हुआ कि आखिर 1947 की 15 आगस्त को देश ने आजा सुरी के दर्शन किये सुधन्तृता का हमारे जीमन वो बहुत महत्व है सुधन्तृता पाने के लिए कितने ही सेनानी उने अपने प्राणों क्या होती दी कितनों ने ही अपना सरवच नोच्छावर किया आज ऐसे ही कुछ क्रांतिकारियों से हम आपकी भेट करवा रहे हैं यह उत्तरप्रदेश के श्री श्री वर्मा, बिहार के श्री विश्मनात माथुर और बंगाल के बंगेशोर राय तो सबसे पहले मैं वर्मा जी आपसे पुछना चाहूंगा कि आपने किस अवस्था में सुधन्तृता संग्राम में भाग लिया मेरा राजनेतिक जीवन आरम हुआ उनली सो एकीस में गांदी जी के सत्यागरा आंदुन से उसमें मेरी अवस्था सोरह साल की थी और उसके बाद आंदुन सवाथ हो जाने के परश्चाथ फिर मैंने डेवी कालेज कानपूर जोइं किया और वहां मेरा करांतिकारियों से संपर्क हुआ उन्नी सो पचीस में मैंने हिंदुस्तान रिपब्लिकन अससेशन की सदिस्ता गिरहन की और वहां से मेरा करांतिकारी जीवन आरम होता है उसके बाद आठ सितंबर उन्नी सो अठाइस को यहीं दिली में कोटला फिरोश्या ने सर्दार भागसिंग के नेतरत में एक मीटिंग करांतिकारियों की गुप्त मीटिंग हुई उसमें पार्टी का नाम हिंदुस्तान रिपॉब्लिकन अससेशन से बदल कर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपॉब्लिकन अससेशन कर दिया गया उसके कुछ महत्यपूर्ण और फैसले थे ऐसे काम करेंगे जिनसे जनता का सीधा संपर्क हो और संदर्स मर्डर और असेंबली बंक्रेश उसी नीती के अंतरगत किये गए थे पिर हमने बंफैक्टरी स्काइम की एक आगरे में और एक शारनपूर में लंबी कहानी है अलत्यमे में शारनपूर में तेरा मई उननी सो ननतिस को गिरफदार हुआ उसी बंफैक्टरी में कितने बार आप अपने कारेकाल में गरफतार हुए वैसे तो मैं चार मरते गरफतार हुआ लेकिन सबसे लंबी जेल की अवदी और पहली हुई कितने समय के लिए आप जेल में गए थे सबसे जाड़ा बार शोला वर्ष शबसे पहले वो लाइफ सेंटेंस हुआ था तो वो तो continuous 16 साल 10 महीने जेल में रहना पड़ थे काला पानी भी आप गए थे? हाँ, वहाँ यहाँ के जेल के अपने बारतवर्ष के अलग अलग जेलों में रखने के बाद आखिर में मुझे 1923 में काला पानी भेज दिया गया थे उससे पहले जेलों में काफी संगर्ष हुए अपने जतिन अदास का नाम सना होगा लहुर में हंगल स्ट्राइक हुई तिर सर दिन की उसमें उनके साथ हंगल स्ट्राइक में हिस्टा लेने का सवभाग गिए पिर मदरास जेल में राजामंदरी में पांच वहीने 20 दिन की हंगल स्ट्राइक हुई उसके बार अंवंज में फिर बारत वर्ष वापिस आना के लिये जो हंगल स्ट्राइक उशमें में ने हिस्सा लिया तो जब आव जेल में थे उस समğchen में आपने किस तरह से स्त्यक्रे किया किस तरह से आंदो निनको आगी बढ़ाया? जेल में रहकर कि एक तो संगरिश का एक मात रास्ता है, वो खड़ता है, जायद और तो उसी का रास्ता अपनाया गया, उसके अलावा कभी ऐसी परिस्तितियां में आती है, जब अपने आत्म सम्मान को रखने के लिए लड़ना भी पड़ता है, तो वो तो मौके की चीज है, कभी वो हमें पीट लेते थे, कभी हम उनको पीट लेते थे. तो एक कोई ऐसा संसमान सुनाई है वर्मा जी, जिससे कि आप बहुत ही पेरित हुए हूँ, जो आपके जीवन का बहुत अच्छा हिस्सा बन गया हो, यह जिससे कि आज के नौजवान कुछ प्रेड़ना ले सकी. दीखें, वैसे तो घटनाएं बहुत सी हैं, लेकिन मैं खासतोर से एक घटना का जिक्रिकरना चाहूँगा, वो है उननीस सो तीस दिसम्बर की है। हम लोगों के केश का फैसला हो चुका था, और हमारे तीन साथियों को म्यतुदेंड हुआ था, बादर सिंग, सुख़देव और आजगुरू. बाकी हम लोगों को आजवन का रावास हुआ, वहां से इन लोगों को आज़ी देने से पहले, हम सभी लोगों को लाहूर के अंदरी कारागार से मुलतान भेज़ दिया गया। रात का समय था, अचानक हमारी कोट्रियां खुली, और हमसे चलने के लिए कहा गया। थोड़ दूर चलने के बाद, जेलर ने पूछा कि अपने साथियों से मिलना चाहोगे, हमने उसे धन्यवाद दिया, और उसने ले जाकर हमें तीनों साथियों के सामने ख़ड़ा कर दिया, फासी की कोट्री में थे। एक-एक कर भगत सिंग की कोट्री के सामने, से हम सभी लोग गुजर रहे थे, मैं कतार में सबसे पीछे था, जब मेरी बारी आई, तो आप हम सभी लोगों की भावनों को समझ सकते हैं, कि जिन साथियों के साथ इतना आगे बढ़ कर काम किया था, वो हमेशा के लिए हमसे अलग हो रहे थी, इस विचार से मेरी आँखों में कुछ आशु आगे, तो भगत सिंग ने अपनी कोट्वी के अंदर से हाथ बढ़ाते हुए, मेरा हाथ पकड़ा, और कहा कि देखो, भावक होने का समय अभी नहीं आया है, मैं तो कुछ ही दिनों में सारे जन्रेटर से छुटकारा पा जाऊँगा, लेकिन तुम लोगों को एक बहुत लंबा सफर पार करना पड़ेगा, मुझे विश्वास है कि जब तक जिस संकल्प को लेके हम लोग चले थी, वो संकल्प पूरा नहीं हो जाते हैं, तब तक तुम ठकोगे नहीं, बस्त नहीं होगे, रास्ते में ठक कर बैठ नहीं जाओगे, और अंतिन स्वास तक अपने आधरिश के लिए संगरिश करते रहोगे, कि मेरे राज़दी कीवन के करीब चौशट साल पूरे हो रहे हैं, इस चौशट साल में कभी ठक कर बैठ जाने का जीना चाहा हो, यह कहना एक गलत होगा, लेकिन जब भी कभी इस तरह के दिल में भाव आये हैं, तो भागत सिंग के वो शब्द दिशा मिर्देशक के रूप में फिर सामने आ जाते हैं, और आज 81 साल के अवस्ता में भी मैं उनी शब्दों से प्रणा लेकर अपने काम किये जा रहा हूँ. महतरु साहब, आप से मैं प्रशन करना चाहूँगा, कि आप पहली बार कभ जेल गए हैं? उननीस सो तीस में नमक सब्त्याग्रफ ये काशिव विद्यापीट के हम विद्यारती थे और हमारे विद्यापीट से बैच गया, क्योंकि विद्यापीट गहर कानूनी डिकलियर कर दिया गया, तो उस समय हमारे शिप्रकाश जी जो जिनका इंतकाल हो गया, वो क्याशिव विद्यापीट के बैच को लीड कर रहे थे, और हम लोगों ने सुनिया एक बहुत पासमेच तालाब था, वहाँ पर जाके नमक कानून तोड़ा नमक बनाया, और उसमें गिरफतारियां हुई, तो वो चंद दिन रखकर के जेल में छोड़ दिया गया, लेकिन उसकी बाद फिर हम गया बिहार जहां हमारा घर था, हम वहाँ चले आए, और वहाँ पर बाकादा हम लोगों ने वो कानून को तोड़ा, और तीन महीने की सिर्शजा हुई थी, और जेल से चूटने के बाद फिर 1932 में पेशावर डे सेलिबरेट किया हम लोगों ने, मनाय गया था, जिसमें 144 धरा सरकार के तरुसे था, उसको तोड़ा, और उसमें 6 महीने की सजा हुई, पटना कैम जेल में हम थे, और उसके बाद चूटने पर, चूटि गया जेल में जिब हम थे, तो इस तरह हम ल इनसान के आत्म बल को तोड़ देना चाहता है, वो आपको इतना नीचे गिरा देना चाहता है, कि आप में लड़ने की वो ताकत न रह जाए, विल पावर नहीं रह जाए, आत्म बल न रह जाए, और इसके विरुद्ध लड़ते गए तो एक बहुत खुखार सुपरिंटे और वो उस बेप लगा करके वो हम लोगों को मारता था, जूते से ठुकराता था, नीचे गिराता था, थूपता था, तो यह एक सिमा थी जिसके बाहर हम बरदाश नहीं कर सके और हम लोगों ने उसका पैर पकड़ के खीश लिया, तो यह प्रशन हमारे सामने उटने लगा उस समय कि इस तरह से क्या संभाव है कि हम लोग सुराज ले सकेंगे इनके खिलाफ, तो बाहर आकर कि हम लोगों निश्चे किया कि इसको मारना चाहिए, और उसके खिलाफ हम लोगों ने उसके पत्र भेजा, उसमें गोली भेजी, और धमकी दी, लेकिन वो संयोग ऐसा था कि वो उसमें सुसाइट कर लिया, जो कि पुलिस ने उसको हमारे उपर मुखदमा बना करके गया शड़िन्द केस चलाया, तो ये जील जाते ही रहे, करीब चार पांच बार हम जील गए, गया शड़िन्द केस में हमें साड़े साथ वर्ष की सजा हुई, 1933 में, और 1934 में काला पानी भेजा गया, तो एक लंबी कहानी है, तो इस दोरान, इस जेल यात्रा के दोरान, या सुदनतता संग्राम का अभिहान जो आपने छेड़ा, उसके दोरान, आपको और क्या क्या यात्नाए हुई, हम लोगों को एक जेल में सजा है, कहलाती है, पैनल डाइट, वो लसी बना करके देते हैं, चार दिन तक, जिसमें नमक में आठा को खोल देते हैं, कच्छे आठे में नमक घोल के और देते हैं, खाना बंद कर देते हैं, या गया सेल में उन्होंने धूप में हतकड़ी लगा करके दिवाल में, और खड़ा कर दिया, और दिवाल में खड़ लेकिन जब हम काला पानी आये तो एक नई जिंदगी इसके पहले हमारे साथ ही वहाँ भूखरताल कर चुके थे लंबी भूखरताल, 64 दिन का काले पानी में और उसमें तीन हमारे साथ ही शहीद हो चुके थे तो उनकी शहादत का ये नतीजा हुआ और हमारे सभी साथियों की विजय हुई उससे सरकार नीचे उतरी और उन्होंने मांगे पूरी की जो राजनेतिक बंदी थे सललर जेल के अंदर में और उसमें सबसे बड़ी सुविधा ये मिली कि जो हम लोग सललर जेल जो है वो सर्व एक एक काल कोटरी है साथ सो तो उनको आपस में मिलने की सुविधा हो गई और जब मिलने की सुविधा हो गई किताबें आने लगी किताबें हमें मिली पढ़ने की सुविधा हो गई भी उसका प्रभाव पड़ा उसमें मुक्य चीज ये थी कि जो रास्ता हम लोग अपनाई हुए थे वो रास्ता ये था कि जो जुम करने वाले सरकारी आफसार अंग्रेज थे बड़े-बड़े ओधों पर उनको हम बं से या रिवालवर से मार करके और सोचते थे कि सुराज इसके द्वारा हम नौजवानों को जागरित करके देश को के ध्यान को अपनी होर आकरशित करके हम सुराज ले लेंगे लेकिन जब हम लोगों को अध्यन का मौका मिला और विबिन ने देशों के इतिहास को हमने पढ़ा राजनेतिक शास्त को पढ़ा और वग्यानिक की कौन अपनाया राजनीती के प्रती तो हमारा ध्यान जनता की और आकरशिद किया, अंडमन की पढ़ाई का, सुल्लडर जेल की उस राजनीती की इन्यूर्सिटी का, सबसे बड़ा प्रभाव हुआ कि हमारा ध्यान किसानों की तरफ, जिसकी बड़ी पहुमत है हमारे तो उनकी तरफ ध्यान किया है उनका मजदूरों की तरफ सरवहरा की तरफ शोशिट जंता मध्यमवर की तरफ शिक्षित प्रोफेसर डॉक्टर्स वगरा सब की तरफ ताकि इनको हम बताएं कि गुलामी कितनी खराब चीज है मानवता के किस रूप में जुड़े हैं? दाकासार का एक गली में उदर कोई कांतिकरी एक्सकंडर्स उदर थे, पुरिश को किराओ किया और उदर लड़ाई हुआ, लड़ाई होने का बाद दो अदमी उदर मर गिया, सहीद बना, एक नाम था और नलेनी बक्ची आरेको दुसरा नाम था, एक दो सहीद होने का बाद एक घटना का संबाद धिरे से धिरे से हम जब बहुत छोटा था, मेरा उमार आट नाई साल था, हम लोग सुना, इधार एक लड़ाई हुआ, बिटिस को साथ में इधार दो अर्मी लड़ाई किया, लड़ाई करके उसको जान दे दिया, यह जो एक किसिन का बच्पान से इ दिरे से आते थे, आओ एक देखा गंधी जी का जो नन कोपरेशन, नन भायलन भॉम्मेंट था, वह उनिस्सो बीस साल में थे, वह अंदलन हम आप से देखा, आम वह ताइम में प्लास फोर का स्टूनेंट, वह ताइम में देखा गंधी जी का अंदलन बहुत आदमी, प्रशन करके जाते, वह आइन भंग करते, वह आइन भंग कर ऊपर पुलीस का जीरूम भी चलते हम दूर से देखते हैं, बच्पान बाइस में हम सामने जाने का लिए ड़ते, मगर हम देखा ये पुलीस का कितना जुलूम, काफी अत्ताचा आपने देखा, आर उसे को साथ असर देखा जाम देखा जो देख का बाजी और उसको अत्ताचा फेस करके बहुत लगते थे, यादना सही और आजादी को लिया, एक प्रशन राय साब मैं आप से करूगा, तीनों ही उस प्रशन से जुड़े हैं, क्योंकि आप तीनों ही काला पानी में रहे हैं, और काला पानी का नाम काला पानी कैसे पड़ा, जबकि एंडमान निकोबार में हैं, और आजकल तो वहाँ बहुत बड़ी आबादी है, बड़ इच्छे जगा है, लोग घुमने भी जाते हैं, तो इसके विशे में थोड़ा बतलाईए, उसके तीन धान चीज़ है, पहले तो यह है कि यह नाम बहुत आरंब से आ रहा है, कि बंगाल की खाड़ी जो है, वो ऐसे भी काफी गहरी है, और समुद्र के हिसाब से भी काफी गहरा है, और जैसे हम मजदीक के जहाद जब हमारा आगे बढ़ता है, तो पानी गहरा होता जाता है, तो काला, उसका रंग वो नीले से होता जाता है, और एकदम एक आईलेंड है वहाँ जा करके, तो वहाँ पर जो बंदी पहले तो ये जो क्रिमिनल्स होते थे, जो ड़केती या खून वगर किया, लंबी सजा है जिनको वो लोग भेजे जाते थे, तो वो भेजे जाते थे, तो प्राया वो लोट के नहीं आत तीसरा कारण की जब से 1857 के गदर के बाद से, गदर के बहुत से आदमी तरीब धाई तीन हजार राजनितिक वेक्ति कैदी वहाँ भीजे गए थे, और उनमें बहुत मर गए, बहुत कुछ रह गए, और वो नहीं आए, उसके बाद 1905 और च्छे कांड़ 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 क तो वो इभेंकर जो अत्याचार होता था और लोट के नहीं आते थे, तो वो एक राजनितिक सुरूप भी धारण कर लिया, और अंडमन जो है, वो हमारे राजनितिक आंदोलन के इतिहास का एक प्रतीक बन गया. मतन के मर्ण बादों का यहीं बादी दिशा होगा, मतन की आपरू का पास देखी कों रखता है, सुना है आज मक्तब में हमारा इंदिहा होगा, झालााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााााा झाल झाल